नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS चैनल में। आज का हमारा टॉपिक है इकोनॉमिक्स से गरीबी यानी पॉवर्टी। पॉवर्टी से संबंधित पिछला वीडियो हम लोग देख चुके हैं। आज हम लोग देखेंगे कि गरीबी का निर्धारण किन किन आधारों पर किया जाता है। गरीबी का निर्धारण, ध्यान सुनेंगे, गरीबी का निर्धारण किन किन आधारों पर किया जाता है। गरीबी का निर्धारण किन किन आधारों पर, मतलब आधार क्या है कि हम गरीबी तय कैसे करेंगे, उसके पीछे कई रिपोर्ट्स हैं। उन रिपोर्टों को आधार बनाकर ये तय किया गया है कि इन इन आधारों पर गरीबी का निर्धारण किया जाए। अगर ये चीज़ पाई जाती है तो गरीबी होगी या गरीब व्यक्ति जो होगा वो गरीबी रेखा से नीचे पाया जाएगा। तो पहला बिंदु जो है गरीबी रेखा के निर्धारण से संबंधित, वो है वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक। ये सूचकांक हर साल जारी होता है। इंपॉर्टेंट ये नहीं है, यहाँ मैं बताने जा रहा हूँ कि इस सूचकांक में भारत की स्थिति या विश्व में किस देश की स्थिति कहाँ पर है, यहाँ पर इस बात की चर्चा नहीं करेंगे हम। यहाँ पर हम यहाँ पर ये देखेंगे कि वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक जब जारी किया जाता है तो उसमें किन किन चीज़ों को शामिल किया जाता है। तो आप अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपको नहीं पता है कि गरीबी के निर्धारण में जो गरीबी सूचकांक, जो हम बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात कर रहे हैं, उसमें किन किन बिंदुओं को लिया जा सकता है, तो आप क्या सोचेंगे कि क्या किन चीज़ों को लिया जाना चाहिए। तो उस तरह से जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कोई व्यक्ति गरीब है या गरीबी रेखा से नीचे निर्वहन कर रहा है तो क्या चीज़ें उसके पास उपलब्ध नहीं होंगी तो वो गरीब होगा। पहले नंबर पे वो होगा स्वास्थ्य सुविधा। अगर उसके पास अच्छी स्वास्थ्य सुविधा नहीं है, पिछली वीडियो में मैं बता चुका हूँ आप लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में कि गरीबी कितने प्रकार की होती है, तो गरीबी के जो प्रकार होते हैं उसमें किन किन चीज़ों को लिया जाता है। लेकिन गरीबी गरीबी रेखा का निर्धारण करने जा रहे हैं तो यहाँ पर हम जब बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर पहला बिंदु है स्वास्थ्य। अगर स्वास्थ्य सुविधाएँ नहीं मिल रही हैं, शिक्षा दूसरा बिंदु, शिक्षा नहीं मिल रही है या जीवन निर्वहन का स्तर बहुत ही निम्न है। जब हम स्वास्थ्य सुविधा में चले जाते हैं तो उसमें दो चीज़ें देखते हैं। एक देखते हैं शिशु मृत्यु दर, शिशु मृत्यु दर कितनी है, कितनी कम है या कितनी ज़्यादा है। कुपोषण, भाई शिशु जीवित है लेकिन वो कुपोषित है, इसका मतलब यह है कि उसकी स्वास्थ्य स्थिति सही नहीं है तो वो कुपोषित है। मृत्यु दर अगर हो रही है, शिशु मृत्यु दर ज़्यादा है तो भी स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ मामला है ये। तो ये दो चीज़ें शामिल की गई। शिक्षा में जब आते हैं तो जब देखते हैं कि कितने बच्चे नामांकित किए गए हैं शिक्षा के क्षेत्र में, तो नामांकित शिशु कितने हैं और शैक्षिक वर्ष कि कितने वर्षों तक किसी बच्चे ने शिक्षा ग्रहण की है तो वो भी हम काउंट करेंगे। ये नहीं कि चार साल, पाँच साल, छः साल तक शिक्षा ग्रहण किया और उसके बाद, क्योंकि जो एजुकेशन होता है, शिक्षा का लेवल जैसे जैसे बढ़ता है, उसमें जो पैसा जो खर्च होता है वो भी बढ़ता चला जाता है। जब हम लोग हायर एजुकेशन में जाते हैं, मान लीजिए टेंथ पास करता है बच्चा, ट्वेल्थ पास करता है, ट्वेल्थ के बाद जब वो ग्रेजुएशन करता है, ग्रेजुएट होता है, तो उसकी फ़ीस हर स्तर पर, एजुकेशन के हर स्तर पर बढ़ती है। तो यदि उसके पास पैसे नहीं हैं तभी वो विभिन्न स्तरों पर शिक्षा ग्रहण नहीं कर सकता। तो उसको लेकर यहाँ पे बात किया गया है कि शैक्षिक वर्ष कितना है किसी बच्चे का, तो ये भी गरीबी के निर्धारण में एक महत्वपूर्ण योगदान निर्भर देता है। यहाँ पर अंतिम जो बिंदु यहाँ पर कह रहे हैं जी, जीवन निर्वहन स्तर, इसमें जीवन निर्वहन स्तर उसका निम्न है। तो जीवन निर्वहन स्तर निम्न है तो किन बिंदुओं पर निम्न हो रहा है, तो ये देखेंगे। पहला तो उसके पास निम्न कब होगा, जब उसके पास किसी प्रकार की संपत्ति नहीं है, किसी प्रकार की उसके पास संपत्ति नहीं है, तो इसका मतलब जीवन स्तर उसका कैसा है, निम्न है। ईंधन पूर्ति नहीं है। अब देखिए उज्ज्वला योजना चलाई गई तो ईंधन की पूर्ति के लिए चलाई गई है, तो ईंधन नहीं है, मतलब ईंधन नहीं है, इसका मतलब कि वो चाहे वो पेट्रोल डीजल के स्तर पे हो, चाहे वो खाद्यान्न पकाने के स्तर पे हो, जैसे गैस की हम लोग बात कर रहे हैं उसकी बात करें तो ईंधन की आपूर्ति। आवास, यदि उसके पास आवास नहीं है रहने के लिए तो समझ लीजिए उसका जीवन स्तर, निर्माण स्तर बहुत ही निम्न है। विद्युत, आज के समय में जब ये कहा जा रहा है कि हम 100% विद्युत दे रहे हैं, तो अगर उसका विद्युत नहीं मिल रहा उसको, तो उसका जीवन स्तर निम्न है। जल पूर्ति, जब हम जल पूर्ति की बात कर रहे हैं तो शुद्ध जलापूर्ति की यहाँ बात कर रहे हैं। अगर जल पूर्ति ढंग से नहीं हो रही, क्योंकि जीवन जी, जीवित रखने के लिए किसी व्यक्ति को जल की आवश्यकता होती है, तो जल पूर्ति अगर उसकी सही नहीं है तो जीवन स्तर निम्न है। और अंतिम शौचालय, ठीक है, तो खुले में शौच मुक्त भारत बनाने की बात की जा रही है, तो शौचालय तो एक महत्वपूर्ण बिंदु हो ही गया यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ें जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक बोले, बहुआयामी की जब हम बात कर रहे हैं तो हम बहुआयामी मतलब कई आयाम हम किसी गरीबी सूचकांक को जारी करने के लिए हम शामिल कर रहे हैं उसके अंदर, कि इन इन बिंदुओं पर अगर व्यक्ति संपन्न है, ये चीज़ें उसको प्राप्त हो रही हैं, तो वो गरीबी रेखा से ऊपर है। इस सूचकांक में उस देश की या किसी क्षेत्र की या किसी राज्य की स्थिति अच्छी है या बुरी है, तो हम जब इन बिंदुओं को कंसीडर करेंगे तो हमको पता चलेगा। ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी बता रहा हूँ कि ये प्री लेवल पे तो क्वेश्चन बनता ही बनता है कि किन किन बिंदुओं को शामिल नहीं करते हैं, ये किन बिंदु को शामिल करते हैं, किन बिंदु को शामिल नहीं करते हैं। दूसरा, जब आपको इतनी डिटेल में चीज़ें पता होंगी तो आपको गरीबी से संबंधित किसी भी प्रश्न का जब आपको उत्तर लिखने के लिए आएगा तो आप आसानी से लिख पाएंगे।
इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये सभी बिंदु जितने मैंने बताए इनको आपको दिमाग के अंदर रखना है। अब देखें कि भारत में गरीबी को मापने से संबंधित समितियाँ जो बनाई गई हैं, समितियाँ गठित की गई, उन समितियों ने अपनी अपनी सिफारिशें प्रस्तुत की और उन सिफारिशों के आधार पर हम तय कर किया गया कि भारत में व्यक्ति गरीबी रेखा से ऊपर जीवन निर्वहन कर रहा है या गरीबी रेखा से नीचे जीवन निर्वहन कर रहा है। तो committee related to measuring poverty in India. तो पहला बिंदु तो हम ये समझे कि भारत में गरीबी का जो निर्धारण होता है वो एनएसएसओ के द्वारा यानी नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस के द्वारा जारी किया जाता है। और गरीबी को मापने के लिए किन बिंदुओं को मुख्य रूप से शामिल किया जाता है, न मापना है हमको तो किन विधियों का प्रयोग करेंगे तो वो देखेंगे। एक तो खर्च के आधार पर, दूसरा उपभोग से संबंधित विधि का प्रयोग किया जाता है भारत के अंदर गरीबी को मापने के लिए कि हम कितना खर्च कर पा रहा है, कोई व्यक्ति कितना खर्च कर पा रहा है और कितना उपभोग कर पा रहा है। अब देखें जो समितियाँ हैं उसमें महत्वपूर्ण समितियाँ डॉक्टर वाई के अलग समिति सबसे महत्वपूर्ण कमेटी है ये। इस कमेटी का गठन सर्वप्रथम 1977 में किया गया था योजना आयोग के द्वारा। इस समिति के द्वारा दो निर्देशांक जारी किए हैं, गरीब जिसे नाम दिया गया गरीबी निर्देशांक। गरीबी निर्देशांक का नाम अक्सर आप सुनते सुनते रहते होंगे। तो दो सूचकांक, दो निर्देशांक जारी करने वाली जो कमेटी थी गरीबी संबंधित, उसका नाम क्या है, इस तरह से प्रश्न आ सकता है। तो डॉक्टर वाई के अलग अलग समिति गरीबी निर्देशांक। इस गरीबी निर्देशांक में क्या जारी किया गया? ग्रामीण क्षेत्रों के लिए, ध्यान सुनेंगे, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जो प्रति व्यक्ति कैलोरी होगी वो 2400 होगी और शहरी क्षेत्रों के लिए जो प्रति व्यक्ति कैलोरी होगी वो 2100। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ शहरी, याद रख लीजिए, कभी भी परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। तो गरीबी निर्देशांक जारी किया गया, तैयार किया गया किस समिति की सिफारिश के आधार पर? तो आपका प्रश्न का उत्तर होगा डॉक्टर वाई के अलग समिति। कब डॉक्टर वाई के अलग समिति गठित की गई? तो 1977 में। दो निर्देशांक वो क्या है? तो वो दो निर्देशांक है 2400 कैलोरी प्रति व्यक्ति और 2100 कैलोरी व्यक्ति प्रति व्यक्ति। दूसरा प्रश्न ये बन गया कि 2400 कैलोरी प्रति व्यक्ति जब हम बात कर रहे हैं तो किस क्षेत्र के लिए बात कर रहे हैं? तो आपका आंसर होगा ग्रामीण क्षेत्र के लिए। जब क्वेश्चन आ गया कि 2100 कैलोरी प्रति व्यक्ति बात की जा रही है तो किस क्षेत्र के लिए बात की जाए, तो आप कहेंगे शहरी क्षेत्र के लिए बात कर रहे हैं। इसको समझने के लिए इस तरह समझ सकते हैं कि अगर आपके दिमाग में अगर 2400 कैलोरी 2100 कैलोरी है, लेकिन आपके दिमाग में ये नहीं आ रहा है ये किस क्षेत्र की बात कर रहे हैं, तो ध्यान देंगे ग्रामीण क्षेत्र के लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो ज़्यादा मेहनत करेंगे तो ज़्यादा कैलोरी की आवश्यकता होगी। और अगर कम मेहनत कर रहे हैं, मतलब शहरी क्षेत्र में लोग कम मेहनत करते हैं, तो वहाँ पर कम कैलोरी की आवश्यकता होगी, तो उसे बोलेंगे उसे बोलेंगे शहरी क्षेत्र के लिए। तो इस तरह से प्रश्न आ सकता है और इस तरह से आप इस चीज़ को याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है लकड़वाला समिति, लकड़वाला कमेटी, जिसको आपको प्रश्न आ गया आपका कि लकड़ावाला कमेटी कब गठित की गई, तो आपका आंसर होगा 1989 में। कब गठित की गई? 1989 में। इसमें भी दो चीज़ें बताई गई गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए, एक ग्रामीण क्षेत्र के लिए जो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी किया गया, दूसरा शहरी क्षेत्र के लिए जो उपभोक्ता मूल्य जारी किया गया। अब प्रश्न आपका आ गया परीक्षा में कि लकड़वाला कमेटी ने किस प्रकार का सूचकांक जारी किया, तो आप कहेंगे दो प्रकार का सूचकांक जारी किया लकड़वाला कमेटी ने, दो प्रकार के सूचकांक जारी किया, लेकिन उसका नाम रखा गया उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। क्या नाम रखा गया? ध्यान देंगे, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। लेकिन उन दो उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का नाम क्या क्या है? ग्रामीण क्षेत्र में जब जाएंगे तो चूंकि ग्रामीण क्षेत्र मतलब कृषि क्षेत्र, यानी मतलब कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी किया गया, और दूसरा शहरी क्षेत्र के लिए औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य शामिल किया गया। अब इसको याद करेंगे कैसे, समझने के लिए कि ग्रामीण क्षेत्र तो कृषि क्षेत्र से जुड़ा होगा तो कृषि श्रमिक होंगे वहाँ पर। जब शहरी क्षेत्र होगा तो शहरी शहरों में क्या होता है, उद्योगों का विकास होता है, औद्योगिकरण होता है, तो औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी करेंगे यहाँ पर। तो क्वेश्चन आ गया परीक्षा में कि कृषि श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी जिस कमेटी ने किया किया उस कमेटी का क्या नाम था, तो आप कहेंगे लकड़ावाला समिति। दूसरा प्रश्न बन गया कि औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी करने वाले कौन सी कमेटी है, तो आपने कह दिया कि लकड़ावाला समिति है। बन गया क्वेश्चन कि लकड़ावाला समिति कब गठित की गई, तो 1989 में। इस तरह से आपके प्रश्न बन जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं सुरेश तेंदुलकर समिति। ये कई बार परीक्षा में प्रश्न पूछा पूछा जा चुका है। क्वेश्चन आ गया सुरेश सुरेश तेंदुलकर समिति कब गठित की गई, तो आपका आंसर होगा 2005 में। इसमें क्या बताया गया, इसमें प्रतिदिन का खर्च या प्रतिमाह का खर्च कैलकुलेट किया गया। अगर उस खर्च के अंदर आता है व्यक्ति तो वो गरीबी रेखा के ऊपर है, यदि उस खर्च से नीचे जा रहा है तो वह गरीबी रेखा के नीचे है। क्या जारी किया गया, प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खर्च ग्रामीण क्षेत्र में कितना है, सत्ताईस रुपया। अगर प्रतिदिन ग्रामीण क्षेत्र का व्यक्ति सत्ताईस रुपये खर्च करने में सक्षम है तो वह गरीबी रेखा के नीचे नहीं है। यदि वह सत्ताईस रुपये सक्षम नहीं है तो वह गरीबी रेखा से नीचे है, मगर कहाँ के लिए, ग्रामीण क्षेत्र के लिए। उसी प्रकार से यदि प्रति व्यक्ति प्रतिदिन तैंतीस रुपये खर्चा करने में सक्षम है, लेकिन कहाँ पर, शहरी क्षेत्र में, तो वह गरीबी रेखा के नीचे नहीं है। यदि वह तैंतीस रुपये खर्चा करने में सक्षम नहीं है, कहाँ पर, शहरी क्षेत्र में, तो वह गरीबी रेखा से नीचे है। तो परीक्षा में प्रश्न आ गया कि शहरी क्षेत्र में तैंतीस रुपये का निर्धारण गरीबी रेखा को प्रदर्शित करने के लिए किस कमेटी ने बताया, तो वो बताया सुरेश तेंदुलकर समिति। यह प्रश्न इस तरह से आ गया कि सत्ताईस रुपये ग्रामीण क्षेत्र में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन खर्च कर पा रहा है, इस बात को किस कमेटी ने बताया, तो आपका आंसर होगा सुरेश तेंदुलकर समिति। ये हो गए दो कमेटियां। अब आते हैं अंतिम कमेटी जिसे जिसका नाम रखा गया सी रंगराजन समिति। सी रंगराजन कमेटी, इसका गठन कब किया गया? 2012 में। कब गठित किया गया? 2012 में। इसमें क्या तय किया गया? अखिल भारतीय स्तर पर ग्रामीण क्षेत्र के लिए नौ सौ बहत्तर रुपये तथा शहरी क्षेत्र के लिए एक हज़ार चार सौ सात रुपये प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग व्यय की बात की गई। मतलब कि नौ सौ बहत्तर रुपये का अगर व्यक्ति नौ सौ बहत्तर रुपये मासिक उपभोग करता है ग्रामीण क्षेत्र में तो वह गरीबी रेखा के नीचे नहीं है, और यदि व्यक्ति एक हज़ार चार सौ सात रुपये मासिक व्यय करता है तो वह व्यक्ति शहरी क्षेत्र में गरीबी रेखा से नीचे नहीं है। यदि वह इतना खर्च करने में सक्षम नहीं है तो वह गरीबी रेखा से नीचे है। इस बात को किसने बताया? सी रंगराजन समिति। तो यहाँ पर देखेंगे कि दो कमेटियाँ एक ऐसी हैं जो बताए, जो रुपए के आधार पर तय करे। अब देखिए प्रश्न आ गया परीक्षा में दो तरह से। अगर कमेटी में यहाँ पर ध्यान देंगे कि दो कमेटियाँ ऐसी हैं जिन्होंने रुपए के आधार पर तय किया है कि व्यक्ति गरीब है या गरीबी रेखा से ऊपर है या गरीबी रेखा से नीचे है, वो दो कमेटियां कौन सी हैं? तो सुरेश तेंदुलकर समिति और सी रंगराजन समिति। जब सुरेश तेंदुलकर समिति आएगी तो देखिए टू, टू डिजिट में इन्होंने रुपए का निर्धारण किया, वो भी प्रति, ध्यान देंगे प्रतिदिन की बात की है। हालांकि इसको चाहे तो आप मासिक में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, सत्ताईस को तीस से कन्वर्ट कर दीजिए और इसको तीस से कन्वर्ट कर दीजिए तो आपका आंसर पता चल जाएगा आपको कितना है, ठीक है ना, मास। लेकिन तैंतीस रुपये के आधार पर और सत्ताईस रुपये के आधार पर। लेकिन अगर अगर आ गया परीक्षा में प्रश्न नौ सौ बहत्तर रुपये और एक हज़ार चार सौ एग्जैक्ट आंकड़ा आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि एग्जैक्ट आंकड़ा ही दिया जाएगा, नौ सौ बहत्तर रुपये और एक हज़ार चार सौ सात रुपये। अगर एक हज़ार चार सौ सात रुपये है तो समझ लीजिए शहरी क्षेत्र की बात की जा रही है, नौ सौ बहत्तर रुपये है तो ग्रामीण क्षेत्र की बात कर रही है, लेकिन कहाँ, किसके लिए? सी रंगराजन समिति के लिए। इसमें एक और टास्क फोर्स का गठन किया गया था बाद 2015 में, जिसे बोला गया था अरविंद पनगड़िया। या देखेंगे अरविंद पनगड़िया का task force, Arvind Panagariya task force, ये एक टास्क फोर्स गठित किया गया था और इसमें यह तय किया गया कि किस प्रकार से हम भारत के अंदर गरीबी रेखा का निर्धारण करें। हालांकि इस पर अभी तक अमल नहीं किया गया है, इसीलिए हो सकता है इसे परीक्षा में प्रश्न आया, फिर भी दिमाग के अंदर रखिएगा कि अरविंद पनगड़िया टास्क फोर्स का गठन किस चीज़ के लिए किया गया है 2015 में जो गठित की गई थी। तो आपके दिमाग में होना चाहिए गरीबी रेखा के निर्धारण के लिए कि किस प्रकार से हम गरीबी रेखा का निर्धारण करें, इस बात को तय करने के लिए अरविंद पनगड़िया टास्क फोर्स का गठन किया गया है। हालांकि इस पर अभी तक किसी प्रकार का अमल नहीं किया गया है, कुछ भी इस पर किसी प्रकार का कार्य अभी नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये जो गरीबी थी, पॉवर्टी, उसमें किन किन बिंदुओं को आधार बनाया जाए, उन कमेटियों का क्या नाम है, और यहाँ पर वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक में किन किन आधारों को शामिल किया गया है, इसको याद करना अति आवश्यक है, जो कि परीक्षा में आ सकता है। आंकड़ों के साथ चीज़ों को याद करें, किस प्रकार का विधि का प्रयोग हम भारत में कर रहे हैं, कितने रुपए निर्धारित किए गए हैं, किस प्रकार के सूचकांक की बात की जा रही है, किस प्रकार के निर्देशांक की बात की जा रही है, कैलोरी के आधार पर कहाँ तय किया जा रहा है, कहाँ रुपए के आधार पर गरीबी का निर्धारण किया जा रहा है, कहाँ सूचकांक के आधार पर किया जा रहा है, और कौन सी विधि किस समिति से जुड़ी हुई है, इसको याद करना यहाँ पर ज़रूरी है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, इसलिए इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।